तयार, आज, फिजिक्स में मचाते हैं You are walking on a sea show and a mild wind is blowing Is the motion of air a wave motion? सोचो बढ़िया है ना, बीच पे तुम चल रहे हैं ना, बढ़िया Sunset कड़ाय में, पिंकिश-Pिंकिश सा इसकाई हो रहा है ना, बढ़िया लाल-लाल सा हलकी हलकी बारिज हो रही है, ठंडी-ठंडी हवा चल रही है तो जो हवा चल रही है, क्या वो wave motion है? क्या वो wave है? क्योंकि, especially जो लोग फिजिक्स नहीं पढ़ते हैं फिर जब concept के लिए नहीं होते हैं, तो हम उससे समझ लेते हैं क्योंकि जब air flow कर रही है, particles are flowing, यह समझो, यह wave motion नहीं है air flow करना मतलब हवा, हवा जो भी हमारी nitrogen, oxygen जो भी है वो एक point से दूसरे point पर flow कर रही है there is a bulk motion of the particle, wave में particles का bulk motion नहीं होता देखो, यह हमारी transverse wave है तुम्हें दिखने में ऐसा लग रहा है कि कोई चीज़ यहां पर जा रही है पर असलियत में नहीं जा रही है असलियत में तुम एक particle को observe करो, red particle देखो particle बस उपर नीचे हो रहा है, देखो particle का localized motion है, bulk motion नहीं है कोई भी particle एक जगे सोटके दूसरी जगे नहीं जा रहा है तुम गोगे, पर सर, longitudinal wave में तो particle wave के direction में move करते हैं, सही बात है, यह है अब तुम्हें यह देखके लग रहा है, देखो सर, particles एक जगे से दूसरी जगे जा रहा है देखो सर, longitudinal wave है, सर, हवा longitudinal wave हो सकती है इन डिट उम किसी भी particle पे focus कर सकते हैं, तो तो देखो red particle क्या कर रहा है, आगे जाता है, पीछे आता है तो particles का motion जरूर wave velocity के direction में हो रहा है, जिस direction में wave जा रही है, particle का motion भी उसी direction में हो रहा है particle की velocity, पर particle का motion localized देखो, अपनी जगे पे आगे पीछे हो रहा है तो जब हम बात करते हैं, जब sound travel करता है, तो वो localized motion है particle का, कोई भी हवा का molecule एक जगे से उटके दूसरी जगे नहीं आ रहा तो जब हवा चल रही है, पंके से हवा चल रही है, एसी से हवा चल रही है, that is not the wave motion I think ये clear होगा सभी को है, तो ये wave motion नहीं है